Hello guys, welcome back to our YouTube channel. तो इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे class 8 का चैप्टर नंबर 3 Quadrilaterals, जिसकी एक्सरसाइज 3.3 का क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है हमारे पास, the measure of two adjacent angles of a parallelogram are in the ratio three ratio two. Find the measure of each of the angles of the parallelogram. ठीक है, आपको क्वेश्चन में दिया हुआ है कि जो एडजेसेंट एंगल्स हैं उनका रेशो दिया हुआ है थ्री रेशो टू, और आपको सभी पैरेललोग्राम्स के जितने भी एंगल्स हैं उनका आपको मेजर आपको पता करना है कि कितना, कितने कितने डिग्री के एंगल्स हैं सभी एंगल्स। ठीक है, आपको पता है पैरेललोग्राम Quadrilaterals, ठीक है, और Quadrilaterals जो होते हैं, Quadrilaterals के अंदर भी हमारे पैरेललोग्राम्स होते हैं। ठीक है, पैरेललोग्राम से कितने नंबर ऑफ एंगल्स होते हैं, 4 एंगल्स होते हैं, और 4 एंगल्स होंगे तो मतलब क्या होंगे, 4 एंगल्स बनेंगे हमारे। ठीक है, तो यहाँ पर हमें क्या करना होगा, देखिए इस क्वेश्चन की क्या स्ट्रेटेजी होगी। आपको पता है जितने भी रेशोज होते हैं, ठीक है, जैसे कि फॉर एग्जांपल थ्री रेशो टू है, तो जितने भी रेशोज वाले क्वेश्चन होते हैं यहाँ पर हम क्या लेते हैं, हम कॉमन रेशो लेते हैं। ठीक है, क्योंकि ये कोई वैल्यू नहीं है, ये कोई एडजेसेंट एंगल्स नहीं है। अगर आप कहोगे 3 एक एंगल है, नहीं, 3 एंगल नहीं है, 2 एंगल नहीं है, ये रेशो दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है, रेशो दिया हुआ है। तो यहाँ पर हमें क्या करना होगा, यहाँ पर हमें कॉमन रेशो लेना पड़ेगा। तो कॉमन रेशो लेते हैं, तो लेट द, कैसे लेते हैं हम common ratio, let the common ratio of the, ये क्या लिखा हुआ है, एडजेसेंट एंगल्स, तो of the adjacent angles be x. हम कॉमन रेशो क्या ले लेते हैं, एक्स। अगर हमने कॉमन रेशो इनका दोनों का एक्स लिया तो ये जो एडजेसेंट एंगल्स जो हो जाएंगे वो क्या हो जाएंगे हमारे, थ्री एक्स और टू एक्स हो जाएंगे। क्लियर। जब भी तो हम कहते हैं कि जब भी रेशोज में होते हैं तो ये क्या हो जाता है हमारा थ्री एक्स और टू एक्स एंगल बन जाएंगे। तो वो ऐसे बनता है। हम क्या लेते हैं, कॉमन रेशो लेते हैं। तो यहाँ पर हमने कॉमन रेशो क्या लिया, एक्स लिया। तो जो एडजेसेंट एंगल्स बनेंगे, ये टू एडजेसेंट एंगल्स की बात हो रही है, तो ये क्या बन जाएंगे, therefore then two adjacent, two adjacent, एक minute, two adjacent angles will be 3x and 2x respectively. Clear है बात, कोई परेशानी? 3x और 2x हमारा हो जाएगा दोनों एंगल्स। ठीक है, अब देखिए यहाँ पर ये अगर 3x है, ये 2x है। अब मैं थोड़ा आपको फिगर देके समझाता हूँ कि ये क्या बोल रहा है। ये एक पैरेललोग्राम है, पैरेललोग्राम की बात हो रही है तो मैं पैरेललोग्राम बना देता हूँ एक आपके सामने। ये लीजिए, हमने एक पैरेललोग्राम बना दिया। ठीक है, ये एक पैरेललोग्राम, ये ए है, ये बी है, ये सी वर्टेक्स है और ये डी वर्टेक्स है। ठीक है, ये कह रहा है कि टू एडजेसेंट एंगल्स, मैं कह रहा हूँ कि ए, एक तो एक एडजेसेंट एंगल ए, ए का एडजेसेंट कौन होगा, एंगल बी होगा, और ए का एडजेसेंट एंगल डी भी हो सकता है। क्या ए का एडजेसेंट सी है क्या? नहीं है, ए का अपोजिट एंगल है सी। ठीक है, तो ए का एडजेसेंट कौन होगा, या तो बी होगा या डी, दोनों ही है, मतलब कुल मिलाकर बात ही है। तो हम बी को ले लेते हैं। ठीक है, तो एंगल ए जो होगा वो क्या होगा, मैंने कहा एडजेसेंट एंगल्स जो है वो क्या है, थ्री एक्स और टू एक्स है। तो मैं कह रहा हूँ ए क्या है हमारा, थ्री एक्स है, तो बी क्या होगा हमारा, टू एक्स होगा। दोनों एडजेसेंट एंगल्स हैं। और आपको पता है पैरेललोग्राम की मैंने प्रॉपर्टी में आपको बताया था कि जितने भी पैरेललोग्राम्स में जो एडजेसेंट एंगल्स होते हैं उनका सम क्या होता है, 180 degree. Sum of the adjacent angles of a parallelogram is 180 degree. ठीक है, सप्लीमेंट्री होता है। क्लियर है बात? तो हम कह सकते हैं, ठीक है, क्लियर है, since the adjacent the adjacent angles in a parallelogram in a parallelogram is supplementary. क्या होता है? एडजेसेंट एंगल्स जो होते हैं पैरेललोग्राम में वो क्या होते हैं? सप्लीमेंट्री होते हैं। सप्लीमेंट्री मीन्स क्या होता है? दोनों एंगल का सम क्या होगा हमारा? 180 डिग्री होता है। ठीक है, तो हम कह सकते हैं कि अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन देयरफॉर ये क्या हो जाएगा हमारा थ्री एक्स सप्लीमेंट्री होता है। अगर इन दोनों का सम क्या होता है, थ्री सप्लीमेंट्री होता है तो three x plus two x sum क्या होता है इनका दोनों का 180 डिग्री, तो three x plus two x is equal to one eighty बोल सकते हैं हम। Three x plus two x क्या होगा हमारा फाइव एक्स, और यहाँ पर है हमारा 180 डिग्री। इसे सॉल्व करना आता ही है आपको, एक्स यहीं रहेगा 180 डिग्री और 5 हमारा ट्रांसपोज होगा, डिवाइड में जाएगा। अब इसे आप रिड्यूस कर लीजिए तो एक्स फाइव थ्री जा फिफ्टीन एंड फाइव सिक्स जा थर्टी। ठीक है, तो थर्टी सिक्स डिग्री हमारा एक्स की वैल्यू फाइंड हो गई। अब देखिए एक्स की वैल्यू फाइंड हुई है हमारा थ्री एक्स। अब अगर हम थ्री एक्स में कुछ वैल्यू पुट कर दें तो हमारा ये एंगल भी फाइंड हो जाएगा कि कितने डिग्री का है। ये डिग्री में थोड़ी ना है, ये थ्री एक्स और टू एक्स डिग्री में नहीं है ना। डिग्री में वैल्यूज़ निकालने के लिए हम क्या करेंगे, एक्स की वैल्यू किसमें पुट करेंगे, थ्री एक्स में पुट करेंगे। ठीक है, तो देयरफॉर वन एंगल, या हम कह सकते हैं एंगल ए, जैसे कि एंगल ए है ना, तो एंगल ए, एंगल ए क्या है हमारा थ्री एक्स है, तो थ्री एक्स मीन्स बोले तो थ्री इंटू एक्स की वैल्यू हमने थर्टी सिक्स डिग्री पुट करी, कितनी आएगी, छत्तीस तिया एक सौ आठ, थर्टी सिक्स थ्री जा वन जीरो एट होता है। क्लियर है? सिमिलरली अगर हम एंगल बी फाइंड करें, एंगल बी, तो एंगल बी क्या होगा, एंगल बी हमारा टू एक्स, और टू एक्स बोले तो टू इंटू थर्टी सिक्स, एक्स की वैल्यू पुट करनी है बस, थर्टी सिक्स टू जा seventy two, seventy two degree. Clear है? अब आपको सब एंगल निकालने थे ना यहाँ पर, ये क्या बोल रहा है, find the measure of each of the angles of a parallelogram. अब बताओ एंगल सी क्या होगा, तो एंगल सी कौन होगा, एंगल सी किसके इक्वल है, एंगल ए के इक्वल है। तो जो क्यों क्यों क्योंकि अपोजिट एंगल्स हैं। देखो एंगल ए और एंगल सी अपोजिट एंगल्स है ना, और अपोजिट एंगल्स जो होते हैं पैरेललोग्राम में क्या होते हैं, इक्वल होते हैं। तो एंगल सी जो होगा वो एंगल ए के इक्वल होगा, क्यों, क्योंकि opposite angles of a parallelogram are equal. ठीक है, तो हम कह सकते हैं angle C is equal to angle A, then angle C जो होगा वो कितना, एंगल ए कितना आया था 108, तो angle C is equal to 108। इसका आप रीजन दे देना, opposite angles of a parallelogram.
Opposite angles of a parallelogram are equal, ठीक है। सिमिलरली यहाँ पर अगर एंगल डी की बात करें तो एंगल डी जो होगा वो किसके इक्वल होगा, देखिए डी और बी ये दोनों अपोजिट एंगल्स हैं, तो एंगल डी जो होगा वो इक्वल होगा एंगल बी के। तो हम कह सकते हैं जो एंगल डी होगा वो कितना होगा, एंगल बी की वैल्यू कितनी है, एंगल बी की वैल्यू 72 डिग्री है। इसके लिए भी रीज़न ये वाला लिखोगे, opposite angles of a parallelogram are equal. Clear है। इस टाइप से इस क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है। तो आपने सभी एंगल्स निकाल दिए, angle A, angle B, angle C, angle D. देखिए यहाँ पर एंगल ए की वैल्यू निकली है 108, एंगल बी की वैल्यू निकली है 72, एंगल सी की वैल्यू निकली है 108 और एंगल डी की वैल्यू निकली है 72। क्लियर है बात, कोई परेशानी? तो इस टाइप से अगर आपको प्रॉपर्टीज़ पता है पैरेललोग्राम की तो आप इजीली क्रैक कर सकते हो, अगर आपको प्रॉपर्टीज़ ही नहीं पता तो आप कैसे करोगे इस क्वेश्चन को, ठीक है। तो सबसे पहले आप इंट्रोडक्शन पार्ट ज़रूर देखना, जहाँ पर मैंने प्रॉपर्टीज़ और ये सभी चीज़ें डिस्कस कर रखी है। इस चैप्टर का पूरा हाफ एन आवर की एक वीडियो है जिसके अंदर पूरा चैप्टर मैंने डिस्कस किया हुआ है, तो प्लीज़ यार उसको आप जरूर देखना, जिससे कि आपके पूरे कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे इस चैप्टर से रिलेटेड। क्लियर है। तो इस वीडियो के अंदर इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि अपकमिंग वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। Thank you so much.